हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का गेटनेप्स फर्यू चैनल में लास्ट वीडियो में दोस्तों हमने समझा कि पॉइंटर कों के इस तरीके से टिकलेव कर सकते हैं और पॉइंटर को हम यूज कैसे करते हैं पॉइंटर को हमने जाना और इस वीडियो में अच्छे से समझते हैं सबका मतलब क्या होता है और एक बार इसको कंपाइलर पर रन करके देखता है और दोस्तों इस वीडियो के बार डेफिनेटली आपके पास चाहिए उनिवेस्टे एक्जाम्स के लिए हो या इसको यूज करते हैं कैसे वह यूज होता है तो उसके बाद इसको यूज करना दोस्तों बहुत ज्यादा आसान है यह भी एक सिंपल डेटाटाइप ही है और किस तरीके से हम जैसे इंट ए बनाते हैं उसको कैसे यूज कर सकते हैं एक को हम तो लूप्स करना है या लॉजि एंटर किये दोस्तों आप देख सकते हैं अभी A के अंदर भी क्या पड़ा है यहां पर garbage value पड़ी है B and defined symbol है क्योंकि B मैं आप डिकलेर ही नहीं किया है B आपका देखे P कोई pointer बन गया है और इसके अंदर क्या पड़ा है दोस्तों garbage value पड़ी है और आप P का कोई address assign हो चुका है A का कोई address assign हो चुका है जैसे यह line चलेगी अब आप देख सकते हैं एक ही value क्या होगी दोस्तों 10 हो गई है A का cell का address आप देख सकते हैं देखे FFF4 है और P को क्या मिला है दोस्तों FFF2 मिला है P का address क्या है FFF2 है पी के अंदर दोस्तों देखें value क्या पड़ी है क्योंकि इसके अभी कोई default address पड़ा है जैसे ये line चलेगी दोस्तों address of a assign हो जाएगा p में तो इस line के बाद आप देख सकते है p की value जो हो जाएगी दोस्तों वो a का address हो जाएगी मतलब fff4 हो जाएगी देख सकते हैं आप ये line चल चुकी है तो p का address में क्या आचुका है दोस्तों fff4 हो चुका है अब दोस्तों next line में print क्या कर रहे है print करने जा रहे हैं दोस्तों a को और a को address को अब देखें दोस्तो a क्या है a value है जोकि 10 है तो 10 प्रिंट हो जाएगा और फिर हमने start p लगाया है आप u भी लगा सकते है तो वो print कर रहे हैं आप a का address को print कर रहे है तो आप address को जब प्रिंट करेंगे तो fff4 जो address प्रिंट हो रहे है दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास 10 और fff4 आ चुका है यह 10 किसके लिए है दोस्तों a के लिए की value क्या है 10 है और address of a क्या है दोस्तों वो a का address है जो इस case में क्या मिला है fff4 मिला है जो cell का address है दोस्तों वो क्या है fff4 है अब दोस्तों next कर रहे हैं print p को और p के address को अब देखिए दोस्तों p क्या है P के अंदर क्या store हुआ है दोस्तो A का address मतलब P की value ही क्या है दोस्तो FFF4 है उसका address है और address of P P को कोई और address मिला है वो क्या है दोस्तो FFF2 मिला है तो यहाँ पर वो print हो जाएगा आप देख सकते हैं इन दोनों का address print हो गया FFF4 and FFF2 अब दोस्तो यहाँ पर हम क्या कर रहे है हम print कर रहे है पर संट D और A को print कर रहे है अभी हम A को print नहीं करता है काम करता है यहाँ पर सिर्फ हम different different चीज लगा के देखें यह बाद में पहले हम दोस्तो क्या print कर रहे है star p print कर रहे हैं, एक बार इस program को दुबारा से चलाता है अब यहाँ पर क्या है दोस्तो, print कर रहे है पर star p तो star p क्या है दोस्तो star का मतलब मैंने आपको बताया, देखिए अभी यह दो variable के बीच में तो use नहीं हो रहा है मतलब यह multiplication operator तो नहीं है तो यह unary operator है, और कौन सा operator बोलता है इसको cmm, dereferencing operator तो दोस्तो हमेशा यह कहां work करता है किसी address से पहले लगा होता है तो जब आप star p लगाएंगे दोस्तो, तो होगा क्या यहाँ पर star p का मतलब value at address p, p का मतलब value at address p के अंदर क्या पढ़ा है, fff4 तो fff4 cell में जो value है, उसको यह print करेगा और fff4 cell, दोस्तो किसका cell का address है, यह a का और a cell के मतलब इस cell के अंदर value क्या store हो रखिए, दोस्तो, 10 हो रखिए तो जब आप star p print करेंगे तो आपकी value क्या print हो जाएगे, दोस्तो 10 print हो जाएगे, तो आप इस चीच को शायद अच्छे से समझ गए होंगे, अगर हम star p के साथ दोस्तो एक काम करते हैं, यहा पर star, यहाँ पर हम print करने की कोईश्च करते हैं, इसके साथ ही हमने लगाया है star और साथ में हम कर रहा है address of a अब दोस्तो देखे, p के अंदर भी address of a हम इस तरीके से भी use करेंगे, तब भी हमारा यह same work करेगा, और आप देख सकते हैं, हमारी output में क्या आगया, दोनों 10 10 print हो गया है, क्योंकि star p मतलब value at address p, p का मतलब क्या है fff4 है, तो मतलब की value क्या है, fff4 cell के address में, तो वहाँ पर क्या आएगा, 10 आएगा अब इस star कर रहे है address of a एक address क्या है दोस्तो, fff4 ही है तो इसका मतलब भी यहाँ पर क्या है दोस्तो, star और m% a आपको क्या दे रहा है दोस्तो, fff4 दे रहा है, तो मतलब value at address fff4 और वो आपको क्या मिलेगी दोस्तो, 10 मिल जाएगी तो इसलिए दोनों case में दोस्तो, आप देख सकते हैं क्या print हो आ रहा है, 10 और 10 प्रिंट हो है अब हम एक program को समझते हैं, वहाँ पर इसकी output निकालने कोश्च करते हैं फिर दुबारा उसको run करके देखेंगे और इस दोनों examples के बाद, शायद pointers आपको बहुत हद तक clear हो जाएगे कि किस तरीके से हम काम कर सकते हैं तो आएए समझते हैं उस example को अभी तो दोस्तो हमने इस program में क्या किया है हमने एक variable declare किया है, a equals to 10, b equals to 20 तो आज जासा कि हमें पता है, a create हो जाएगा memory में और b create हो जाएगा, इसके अंदर 10 चला गया, 20 चला गया यह दोनों जो memory location पे create हुए हमने माना है कि यह 2000 है और यह 4000 है और हमने star p और star q मतलब दो pointers बनाए है p और q, p क्या है store कर सकता है आपको पता है यह दोस्तों int a, b, c, d आप लिखना है तो int तो सबके साथ है तो आप इसको ऐसा भी समझ सकता है int star p और int star q मतलब p क्या है, integer type pointer है integer type pointer मतलब यह किसी integer का address hold कर सकता है अब दोस्तों next line में देखिए हमने क्या किया है a के address किसके अंदर डाल दिया p में और b के address किसके अंदर डाल दिया q में दोस्तों यह मेरा suggestion आप कभी भी question कर रहा है या आप programming सीखना शुरू कर रहा है तो आप शुरू में copy पर run कर के देखिए उसको अच्छे से खुद से चला के देखिए और जब आप चला रहे हैं तो उसको line by line boxes बनाते रही और उसके अंदर values डाल तरही यहाँ पर आपने क्या किया है दोस्तो a का address उठा के डाला है p के अंदर तो p के अंदर दोस्तो क्या आगया है 2000 आपका store हो गया है फिर हमने p के address उठाया है और वो किसके अंदर डाला है दोस्तो q के अंदर तो q के अंदर जाके क्या store हो गया दोस्तो 4000 store हो गया है अब दोस्तो हम printf कर रहे है %d a plus b अब दोस्तो देखिए a क्या है a की value है 10 b की value है 20 तो 10 plus 20 30 होगा और वो print हो जाएगा तो इस line की output दोस्तो आपको क्या मिलने वाली है 30 मिलने वाली है अब next line देखता है इसकी output क्या है कि printf %d में हमने print किया है दोस्तो star p प्लस star q अब देखिए unary operator है इसकी जो आपकी precedence है वो हमारी binary operator से जादा है मतलब प्लस से तो पहले solve होगा ये star p इस star p दोस्तो क्या करेगा value at address p p मतलब 2000 तो value at address 2000 मतलब 2000 वे cell पे 2000 वे cell पे address के क्या पड़ा है तो दोस्तो 2000 वे cell पे हमारे क्या पड़ा है 10 तो indirectly ये भी आपको क्या दे रहा है 10 दे रहा है और star q मतलब value at address 4000 1000, मतलब 4000 address पर क्या value पड़ी है दोस्तों, वो पड़ी है तुम्हारी 20, तो 10 प्लस 20 इस line की भी output क्या आने वाली है दोस्तों, 30 आने वाली है, देखें next line हमने काम क्या किया है, printf में print क्या किया है, star m% a, दोस्तो m% a मतलब address of a, a का address क्या है दोस्तों, 2000 है, तो star अंदर क्या है 2000, तो दोस्तो 2000 क्या किसी cell का address है, हमने अभी समझाता जैसे, वो सकता है, इसका address fff2 होता, तो star fff2 तब भी work करता दोस्तों, तो star 2000, मतलब value at address 2000 cell पर क्या पड़ा है, दोस्तो 10 पड़ा है, same case, address of b, वो कितना है 4000, मतलब 4000 पर दोस्तों क्या value पड़ी होगी उस case में, तो यहा अगि क्या जाएगी, 30 अब दोस्तों, नेक्स्ट लाइन में हम क्या कर रहे है, एक ही value को उठाके किस में डाल रहे है, ब में डाल रहे है, तो दोस्तों क्या होगा, एक ही value असाइन हो जाएगी, मतलब की b में भी इसके बाद क्या sign हो जाएगा दोस्तो 10 आजाएगा next हम क्या कर रहे है आगे print कर रहे है ए और भी दोनों को तो दोस्तो ए और भी दोनों की value कितनी है 10 है तो 10 10 आपकी print हो जाएगा तो मत्तलब इस line की output के आएगी 10 10 आएगी दोस्तो चाहे आप university purpose से समझ रहे हो तो आपकी pointer की understanding कि इस video के प्रोग्राम से एक समझ रहे है कि pointers actually किस तरीके से work करते हैं मैंने बिल्कुल सम का प्रोग्राम कोई एक different different approach से बनाने की कोशिश किये जिससे कि हम pointers का use समझ जाए फिर इसके बाद इसकी implementation क्यों हम करते हैं functions के अंदर क्या importance है इसकी वो next video में जब हम समझेंगे call by value और call by reference उ दोस्तों यहाँ पर क्या आ जाएगा वी की value चेंज हो के कितनी हो जाएगी दोस्तो 15 हो जाएगी इसके बात देखें हमने next line में क्या किया है star q को डाला है star q में star q मतलब दोस्तो value at address q, q का मतलब क्या है दोस्तो 4 जाआर जा, value at address 4000, 4000 address पर दोस्तो value कितनी पड़ी है 15 मतलब किसमेh Sign होना है, दोस्तों अगर यहां पर केवल लिख देते P, तो यह एक Error होती। क्योंकि P का मतलब क्या है दोस्तों, P ऐक pointer है. pointer के अंदर क्या store होता है? Address अगर आप 15 को P में डाल रहे ह। तो 15 तो तो यहाँ पर इस store नहीं हो सकता, देखे 2000 का मतलब वही जैसा हम कर रहे थे है FFF2, तो हमने अपनी convenience के लिए यहाँ पर इसको 2000 मान लिया है, तो वो है क्या दोस्तों एक चरीके से sell का address है, तो 15 तो यहाँ पर इस store नहीं हो सकता, तो इसलिए star P में error आ जाती है, तो कई बार competition में तो इस तरीके के question बहुत ज़्यादा बनता है, तो हमें इस use को बहुत अच्छे समझ लेना चाहिए, बट star P एगर आप लिख रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, star P का मतलब value at address P, P मतलब value part of address 2000, मतलब 2000 के value part में हमें इसे डालना है, तो 15 कहां चला जाएगा दोस्तों, indirectly pointer के through, ये adaptation हमने करा दिये, यहाँ पे, तो आप इस line को समझ गए होगे दोस्तों अच्छे से, star Q मतलब value at address 4000, 4000 cell पे value क्या पड़िया दोस्तों, इस time 15 पड़िये, वो कहां चली जाएगी, star P, मतलब की value part में P, P मतलब 2000, तो मतलब 2000 वे cell के value part में चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 15 हो जाएगा, तो अगर अब आप print करेंगे, तो दोस्तों value हमारी print होगी 15 और 15, इसके बाद next line में हम देखें क्या कर रहा है, A की value का हमने क्या कर दिया है, 30 कर दिया, मैं इसको एक बार clear कर लेता हूँ, A की value क्या कर दी, दोस्तों मैंने 30 कर दी, और B की value दोस्तों मैंने क्या कर दी, 15 कर दी, और इसके बाद दोस्तों मैं क्या कर रहा हूँ, प्लस स्टार क्यू, स्टार क्यू मतलब value at address 4000, वहाँ पर कितना पढ़ा है दोस्तो, 15, तो 13 प्लस, 30 प्लस 15 दोस्तो कितना हो जाएगा आपका, 45 हो जाएगा, और 45 किसके अंदर आप इस store कर रहे हैं, एक अंदर, तो एक ही value इस line के बाद दोस्तो कितनी हो जाएगी, 45 हो जाए को भी समझता है, तो फिर उसके बाद हमारा pointers बहुत अच्छे से सारा कुछ clear होने वारा है, तो अब समझते हैं उस example को, तो आएगे दोस्तों, आप समझते हैं इस example को, इस example में हमने last example जैसे ही जो हमने समझा है, जिसके question निकाला हमने outputs देख लिए है, उसी को मैंने लगव और B का address है कुछ यहाँ पे, और P and Q में भी आप देख सकते हैं दोस्तों, दो pointer create हो गया, और pointer के अंदर आप देख सकते हैं garbage value भी क्या पड़ा है, कुछ address type का पड़ा है garbage values यहाँ पे, तो अब दोस्तों क्या कर रहे हैं, आप A का address डाल रहे हैं यहाँ पर P के अंदर, तो आप इस line के बाद देख सकते हैं, जो A का address था, मतलब FFF4, वो assign हो जाएगा दोस्तों P के अंदर, तो देख सकते हैं, P की value क्या हो गई है, A का address इसके assign, अंदर assign हो गया है, इस line के बाद B का address चला जाएगा, दोस्तों Q की अंदर, आप देख सकते हैं, चेंज हो गया है, value क्या है दोस्टो fff4 है तो value at address FFF4 और वो value क्या है दोस्टो fff4 के address मतार Goodbye address कि cell का है दोस्तो ये sang address है तो उसके अंदर क्या पढ़ा है 10 तो आपको दोस्तों ये क्या देगा 10 और頭 स्टार q आपको क्या देढ़ा wn fff4 फे fff2 पे तो माँपे प्रिंटी तो यहां पे भी 10 प्रिंटी यहां पे भी क्या प्रिंट होगा दोस्तों आपका 30 ही प्रिंट हो जाएगा next पर हम क्या कर रहे हैं दोस्तों स्टार पी और स्टार क्यों प्रिंट कर रहे हैं तो यहां पर मैंने क्या किया है दोस्तो address of B, B का address क्या मिलेगा दोस्तो आपको FFF2 और FFF2 के address पार्ट पर क्या पढ़ा है, तो यानि value at address FFF2 और वो क्या पढ़ा है 20, तो यह भी क्या देगा दोस्तो आपको 10 plus 20, मतलब 30 यह भी आपको देदेगा, अब दोस्तो next line में हमने क्य क्या किया देखिए, यहां हम क्या कर रहे हैं दोस्तो Q की value उठा के, हम किस में डालँई हैं, दोस्तो P के अंदर डालेंगे, Q के अंदर क्या पढ़ा है दोस्तो, FFF2 पढ़ा है, मतलब एक तरीके से वह address है किसका B का, और वो value किसके अंदर डाल रहे हैं तो P के अंदर भी दोस्तो इसके बाद क्या हो जाएगा FFF2 हो जाएगा मतलब P और Q इस ताइम दोनों hold कर रहे हैं B का address तो दोस्तो जब आप कर रहे हैं इस ताइम पर स्टार P तो स्टार P का मतलब भी इस ताइम पर क्या है क्योंकि P के अंदर address आ चुका है FFF2 और उस style पर क्या पढ़ा है दोस्तो 20 पढ़ा है तो यहाँ पर क्या है 20 अगर आप करेंगे तो स्टार P आपको क्या देगा 20 और स्टार Q भी क्या आपको देगा दोस्तो 20 देगा तो यानि इसका जो सम प्रिंट होगा दोस्तो वो कितना प्रिंट हो जाएगा 40 प्रिंट हो जा या आप क्या चीज हम लगाएंगे तो error कैसे आ सकती है वो आपको बहुत अच्छे से clear हो गया हुगा next video में हम दोस्तों देखेंगे कि इसकी utility क्या है हम functions में actually में इसको कैसे use कर सकता है और वहाँ पर ही इसका actual उपयोग क्या है क्योंकि दोस्तों कुछ काम जो हमने अभी तक किये है क्या वो हम कुछ और भी तरीके के हमें changes चाहिए तो क्या call by value वहाँ पर भी work कर सकता है तो next video में पहले समझेंगे call by value क्या है call by reference क्या है फिर उन दोनों का difference अच्छे से जानने की कोशिच करेंगे और देखेंगे pointers हमारा किस तरीके से helpful होता है इसके functions के अंदर तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो please वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्स्राइब कीजिए और जो भी आपका suggestion हो वह आप comment करके दे सकता है thanks for watching